नमस्कार, मैं हूं विनय सिंह, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज की खास खबर में बताएंगे कि झारखंड में फिर से टेट की सुगबुगाहट शुरू हुई है। अक्टूबर नवंबर महीने में इस वर्ष की टेट परीक्षा हो सकती है, पूरी बात बताएंगे थोड़ी देर के बाद। साथ ही साथ बीपीएससी का अब सितंबर 6 के बाद में शुरू हो सकता है बीपीएससी का इंटरव्यू, तो इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ और भी कई खबर हम तक होगी। लेकिन सबसे पहले बता दें कि जेपीएससी में लगातार जो उत्तीर्ण उम्मीदवार हैं, सारे लोगों की इंटरव्यू प्रत्येक संडे को 11 बजे के लाइव शो में दिखाई जाती है। आप उससे लाभ, लाभ अवश्य लेंगे, चाहे वो टॉपर रैंक 1, 2, 3, 4, 10 तक के लोगों का इंटरव्यू आप देख पाएंगे। इसके अलावा 80 उन प्रतिभागियों का इंटरव्यू देखेंगे जो जेपीएससी की परीक्षा पास किए हैं। आप जेपीएससी का स्टडी मटेरियल मंगवा सकते हैं। जेपीएससी की तैयारी घर से कैसे करेंगे, इसके लिए हमारे प्लेलिस्ट में ढेर सारे वीडियो हैं। जो बच्चे क्वालिफाई किए हैं हमारे मार्गदर्शन में, उनकी वीडियो मौजूद है। इससे आप लाभ लेंगे और जेपीएससी की तैयारी में लग जाएंगे। जेपीएससी को लेकर कई प्रकार के सवाल उठते हैं कि क्या इस बार परीक्षा होगा कि नहीं होगा। पीटी एग्जाम होगी, लेकिन थोड़ा डिले हो रहा है इसमें, इसमें कोई दो मत नहीं है, थोड़ा सा डिले हो रहा है परीक्षा में। हम समय समय पर पूरी जानकारी आपको देते रहेंगे। साथ ही साथ आपको हम ये भी जानकारी देंगे कि और कौन-कौन सी एग्जाम होने वाली है। सोनी कुमारी मामले पर पूरी की पूरी जो रिपोर्ट होगी वो सितंबर 15 के बाद हम बताएंगे क्या कुछ रुख होगा। लेकिन ये उम्मीद की जा रही है कि जो रिजर्व रखा गया है फैसला वो 15 के बाद में आ जाएगा। सीजीएल को लेकर कई सवाल, कई फ़ोन हमारे पास आते हैं। हम सभी लोगों से फ़ोन पे बात नहीं कर पाते हैं। हम तमाम लोगों को बता दें कि सीजीएल की एग्जाम अब अक्टूबर में नहीं होगी, ये एग्जाम का डेट आगे चला जाएगा। इसी बीच में स्थानीयता नीति को लेकर एक कमेटी बनाई गई है, कमेटी अपना काम शुरू कर दिया है। अब आगे बता दें कि टेट को लेकर सबसे ताज़ा बयान जैक के अध्यक्ष का आया है। कल देर शाम को जैक के अध्यक्ष ने कहा कि अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में टेट परीक्षा होगी। उनके इन बयान के बाद इसके कई अर्थ निकाले जा रहे हैं कि क्या सारी कमेटी की रिपोर्ट आ चुकी है या सिर्फ पारा शिक्षकों के मामले को उलझाने के लिए ऐसा कहा गया है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसा मानते हैं कि पारा शिक्षकों की अगर सीधी नियुक्ति हो जाती है तो ऐसे में टेट से जुड़ा हुआ लोगों को दिक्कत होगा, जो लोग टेट पास किए हैं उनको दिक्कत हो सकती है।
इसलिए वैसे कैंडिडेट पारा शिक्षकों को डायरेक्ट नियुक्ति के संबंध में नहीं कहना चाहते हैं। उनका ये मानना है कि इसके लिए कंपटीशन होना चाहिए, फिर से सेकेंड एग्जाम होना चाहिए। हालांकि बहुत बड़े तबके का यह कहना है कि 2012 के नियमावली पर काउंसलिंग करवा देना चाहिए। टेट को लेकर सबसे ताज़ा बयान जैक अध्यक्ष का आया। जैक अध्यक्ष ने कहा है कि वो टेट की परीक्षा आयोजित करवाएंगे, अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में यह संभावना है। अब सवाल ये उठता है कि अगर अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में टेट का एग्जाम होगा तो इसके लिए फॉर्म कब निकलेगा? नियमों के मुताबिक कम से कम 45 दिन पहले फॉर्म निकल जाना चाहिए। ऐसे में अक्टूबर तक नजर नहीं आता है क्योंकि सितंबर का महीना शुरू होने वाला है और अगर सितंबर के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आ जाता है वैकेंसी तब अक्टूबर में उम्मीद हो जाएगी। जेटेट एग्जाम अगर होता है 2020 वाला तो सवाल यह भी है कि इसके पहले जो एग्जाम हुआ था उनका क्या हुआ, 2016 में जो लोग टेट पास किए थे उनका क्या हुआ, 2013 में जो लोग जे, जे टेट पास किए थे उनका क्या हुआ। इसलिए उनकी भी नौकरी लगनी चाहिए। टेट को लेकर सबसे बड़ा प्रश्न इस समय में यही आ रहा है कि सिर्फ नई टेट परीक्षा ली जाएगी या फिर टेट को लेकर के कुछ नए सुधार भी होंगे, कुछ नए सुधार भी सामने आएंगे। दोनों चीज़ों को देखना होगा। लेकिन फिलहाल सरकार साफ संकेत एक प्रकार से दी है कि टेट एग्जाम लेकर बहुत से स्टूडेंट जो इस समय में नाराज चल रहे हैं उनको खुश किया जा सकता है। आगे बात कर लेते हैं बीपीएससी के इंटरव्यू के लिए 6 सितंबर के बाद बीपीएससी के इंटरव्यू के डेट आ सकते हैं। बीपीएससी के चेयरमैन ने कहा है कि फिलहाल कोई होटल में रहने की व्यवस्था नहीं है जिसमें कैंडिडेट को भी दिक्कत होगा और जो विशेषज्ञ आएंगे इंटरव्यू के लिए टीम बना करके उन्हें भी दिक्कत होगा। जो लोग बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हैं, हमारा पैनल भी पटना में मौजूद होगा 6 सितंबर के बाद। आप हमारे पैनल पर आप आकर के मॉक टेस्ट दे सकते हैं, जिस प्रकार से जेपीएससी में अधिकांश बच्चे हमारे पैनल के द्वारा चयनित हुए हैं। इसके लिए आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर देना है 94311 56794 पर। 6 सितंबर के बाद हमारी पैनल पटना में मौजूद होगी, यानी कि वही पैनल जो पैनल दूसरे दूसरे बोर्ड में रही है अभी तक, जो पैनल में जो मेंबर हैं वो अलग-अलग लोक सेवा आयोग के रिटायर्ड मेंबर हैं, इसलिए आपको सहूलियत होगा और आप निश्चित रूप से बीपीएससी में अच्छा करेंगे। हमारे साथ आप ज़रूर से जुड़े रहिएगा क्योंकि आपको सही टेक्निक और सही मार्गदर्शन यहाँ पर मिल सकता है। रजिस्ट्रेशन अपना करवा लीजिएगा। अब सवाल ये सामने आता है कि क्या रेलवे और बैंक की वैकेंसी समाप्त हो गई? इन दिनों ट्विटर में, यूट्यूब में, अलग-अलग स्थान पर बहुत सी आवाज़ें उठ रही हैं कि वैकेंसी कम क्यों हो रहा है, क्या इसका कारण है। आप बैंकों में देख लें तो आईबीपीएस ने सिर्फ 1417 वैकेंसी निकाली है, डेढ़ हजार वैकेंसी लगभग।
पचास लाख लोग फॉर्म भरते हैं, पंद्रह सौ वैकेंसी आती है, तो नौकरी कैसे मिलेगी लोगों को? रेलवे में प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो वैकेंसी चली जा रही है। आने वाले दो तीन साल के बाद गार्ड की वैकेंसी जो होती थी वो पूरी रूप से समाप्त हो जाएगी। लोको पायलट में सैलरी घट रहा है। ऐसे में लोगों को चिंता सताया जा रहा है कि उनका क्या होगा। सिर्फ एक तरफा स्टूडेंट्स के पक्ष में या स्टूडेंट के विपक्ष में, दोनों विचार को कर लीजिए। एक, एक विचार ये भी आता है कि इसका क्या कारण है कि प्राइवेट सेक्टर ही लाभ में जा रहा है, सरकारी स्कूल के रिजल्ट खराब क्यों हो रहे हैं, प्राइवेट का अच्छा क्यों हो रहा है, सरकारी बैंक का एनपीए ज़्यादा क्यों हो रहा है, प्राइवेट का क्यों नहीं हो रहा है, गवर्नमेंट के हर सेक्टर आखिर नुकसान में क्यों चल जाते हैं कुछ एक को छोड़कर। तो यहाँ पर जो एम्प्लॉय है गवर्नमेंट के, उनको भी विचार करने की ज़रूरत है कि आने वाले समय में उनको अगर परफॉर्मेंस नहीं दिखाते हैं, अगर उनके दिमाग में रहता है कि वो सरकार में चले गए हैं, अब उनका कौन क्या बिगाड़ेगा, उनकी नौकरी तो ज़िंदगी भर के लिए है, वो आने वाले उस पीढ़ी के लिए खतरा उत्पन्न कर दे रहे हैं जो तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि सरकार के पास जो रिपोर्ट जाती है उस रिपोर्ट में साफ-साफ लिखा होता है कि गवर्नमेंट के वर्कर्स की, कर्मचारी की परफॉर्मेंस निगेटिव है, शून्य के कगार पर है। वहीं सीमित संसाधनों से प्राइवेट सेक्टर बहुत बेहतरीन कर रहा है। ऐसे में सरकार की मंशा भी उस ओर चली जाती है। यहाँ पर यह समझना जरूरी होगा कि जो जिनकी भी नौकरी गवर्नमेंट सेक्टर में लगी है वो अपना हंड्रेड परसेंट वहाँ दें। अगर वो हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे तो आने वाली पीढ़ी के लिए वो कर्मचारी एक खतरा उत्पन्न कर रहे हैं, चाहे वो बैंक के अधिकारी हो, चाहे वो बीएसएनएल के कर्मचारी हो, चाहे वह पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट के लोग हों, स्कूल के टीचर हो। आप देखिएगा कॉलेज के प्रोफेसर हो, लाखों रुपया सैलरी लेने वाले प्रोफेसर को जब आप देखेंगे तो कॉलेज में उनकी पढ़ाई की जो धारा है, जो दिशा है, वो इस प्रकार की होती है कि बच्चे कॉलेज जाना नहीं चाहते हैं, वो प्राइवेट कोचिंग में जाकर फीस देते हैं। आपको समझना होगा कि आपके पिता जो टैक्स देते हैं उन्हीं टैक्स से उन्हें सैलरी मिलती है। इसलिए लोगों को जागरूक होना पड़ेगा, उन कर्मचारियों को भी सोचना पड़ेगा कि अगर आप अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं तो आज सरकार की मजबूरी हो गई है कि वह प्राइवेट सेक्टर को फाइट करने के लिए सारी चीज़ों को प्राइवेट कर दे रही है, जो कहीं से भी सही नहीं ठहराई जा सकती है। इसलिए ज़रूरत है कि परफॉर्मेंस बेहतर हो। जब तक परफॉर्मेंस बेहतर नहीं होगा, चाहे सोशल मीडिया में कोई कितना भी आंदोलन चला ले, सरकार यही बोलेगी कि वो नुकसान में काम नहीं करेगी। और ऐसे में आपके दिमाग में आएगा कि चलो गवर्नमेंट तो सही कर रही है। अब रहा सवाल झारखंड की नौकरी का। झारखंड में पंचायत सचिव का रिजल्ट को लेकर बहुत प्रकार की अफवाह आ रही है। सोशल मीडिया पर चीज़ें चल रही हैं कि ये एग्जाम कैंसिल हो जाएगा, एक्साइज को लेकर के आ रहा है कैंसिल हो जाएगा, पुलिस को लेकर के वैकेंसी जो थी, कस्टम को लेकर के जो थी कैंसिल हो जाएगा, ऑपरेटर की वैकेंसी कैंसिल हो जाएगा। लेकिन ऐसा कोर्ट में कुछ भी नहीं हुआ था जिसमें कैंसिलेशन की बात सामने आ जाए। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा चिंतित नहीं होना है। आपको ये समझना है कि जैसे ही सोनी कुमारी पर फैसला आएगा, इसके मद्देनज़र जेएसएससी रिजल्ट जारी कर देगी। क्योंकि जेएसएससी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा करके बैठी हुई है, इसलिए रिजल्ट जारी होगा ही। आपको एकदम से नहीं सोचना है कि रिजल्ट अब जारी ही नहीं होगा तो बच्चे क्या करेंगे। रिजल्ट जारी निश्चित रूप से होगा और आपको थोड़ा सा इसके लिए इंतजार करना होगा। टीजीटी के अभ्यर्थियों के लिए, म्यूजिक टीचर के लिए, संस्कृत टीचर के लिए अच्छी खबर है। म्यूजिक टीचर के लिए हाईकोर्ट ने एक प्रकार से पक्ष में कहा है कि जब पुराने टीचर का वैकेंसी को क्लियर किया गया था उस समय में सर्टिफिकेट पर सवाल क्यों नहीं उठाया गया था। इसी प्रकार से जेएसएससी से साफ-साफ हाईकोर्ट ने पूछा है कि आप क्यों नहीं रिजल्ट निकाल रहे हैं, आखिर रिजल्ट रोक करके क्यों रखे हैं। ऐसे तमाम पहलू हैं जो सरकार पर प्रेशर डाल रहा है। लगातार हो रहे आंदोलन से सरकार इस समय ऊहापोह की स्थिति में है। उन्हें अब समझ में आ रहा है कि युवा नाराज हो रहे हैं, ऐसे में रिजल्ट निकाल देना ही सही होगा। तो आने वाली जो परीक्षा है, जैसा कि स्टेटमेंट आया है कि टेट का एग्जाम हो सकता है, जैसा कि स्टेटमेंट आया है कि दूसरे एग्जाम भी जल्द ही शामिल हो सकते हैं। झारखंड में हालांकि परीक्षा को लेकर कोई भी संभावना नहीं बताई जा सकती है। जिस परीक्षा की उम्मीद नहीं होती है वह आ जाता है। जिस जैसे जेपीएससी को लेकर इतना विवाद था, लोगों को कभी नहीं लग रहा था कि ये ज्वाइनिंग हो जाएगी, हम अकेला बोलते थे कि ज्वाइनिंग होगी, अंत में वही हुआ और ज्वाइनिंग हो गया। इसलिए और जिसकी उम्मीद थी कि पंचायत सचिव के रिजल्ट।